Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि एक्सरसाइज सेवनटीन ए का है। तो ध्यान दीजिएगा क्या कर रहा है क्वेश्चन। आपका क्वेश्चन कह रहा है कि construct a quadrilateral P Q R S in which Q R is equal to seven point five centimetre, P R is equal to P S is equal to six centimetre and R S is equal to five centimetre. Means आपके sides दे दिए हुए हैं, ठीक है, और Q S is equal to ten centimetre दिया हुआ है। अब कह रहा है कि मेजर दी फोर्थ साइड, तो फोर्थ साइड को मेजर करना है। तो क्या करेंगे, पहले पहले हम इसका रफ स्केच ड्रा कर लेंगे ताकि पता चल जाए कि कौन कौन से sides दिए हुए हैं, क्योंकि ऐसे पता नहीं चलता कि क्या दिया हुआ है। तो रफ स्केच हम ड्रा कर लेते हैं, और रफ स्केच ड्रा करने में कोई कलाकारी नहीं है, आप बस आराम से कैसे भी लाइन फोर जो लाइन्स हैं खींच लीजिए, लेकिन ऐसा ठीक है। तो हमने यहाँ पर जो है PQRS का कंस्ट्रक्शन जो है एक रफ स्केच हमने ड्रा कर लिया है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ रफ स्केच, रफ स्केच, ओके। और यहाँ पर जो है लेवल कर देते हैं हम, तो यहाँ पर ले लेते हैं P, या क्या होगा Q एंड R और S, एकदम साइक्लिक आर्डर में आपको ये लेवल करना है, ठीक है। अब देखिए QR दे दिया है, QR मीन्स ये लेंथ दे दिया है seven point five, seven point five centimetre. और देखिए पी आर, पी आर है ना, देखिए PR आपका diagonal है, P R and P S, P S, P S, अच्छा P R and P S जो है दोनों सेम लेंथ के हैं। तो PS आपका दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर का, और देखिए PS जो है, सॉरी हाँ PS भी सिक्स सेंटीमीटर का है, और PR भी जो है ये diagonal भी जो है सिक्स सेंटीमीटर का है। तो इस diagonal को भी मिला दीजिए, ठीक है। तो ये जो diagonal है वो भी जो है सिक्स सेंटीमीटर का ही है, राइट। एंड RS, और RS जो है ये diagonal को मतलब ये वाला है, और RS दिया हुआ है, देखिए RS मतलब ये, और ये दिया हुआ है कितना फाइव सेंटीमीटर, और QS ये दूसरा diagonal है ये भी दिया हुआ है, ठीक है। तो ये जो diagonal है ये भी दिया हुआ है, और इसका जो लेंथ है वो है R S, sorry Q S, Q S जो है टेन सेंटीमीटर का है। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं ten centimetre, ten centimetre, okay. तो ये हम ऐसे कर देते हैं, एरो बना देते हैं ताकि पता चले कि मतलब इस diagonal का है ये लेंथ, और ये वाली जो लेंथ है सिक्स सेंटीमीटर वो पी आर diagonal का है। तो अब जो है हमने यहाँ पर रफ स्केच ड्रा कर लिया है। अब करना क्या है, अब इसका बनाना है। तो ध्यान दीजिएगा ये जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर फाइव के बराबर है, मतलब सेम टू सेम है, वैसा ही है। लेकिन थोड़ा सा यहाँ बोला है कि मेजर द फोर्थ साइड, मतलब कि ये जो पी क्यू है इसको मेजर करना है कि है कितना, पी क्यू का लेंथ कितना होगा। तो हमें जो है बहुत अच्छे से प्रिसाइजली बनाना पड़ेगा, इसलिए मैं यहाँ पर स्केच यूज कर रहा था, अब मैं पेन यूज कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा पतला बनेगा, ठीक है। आप पेंसिल का यूज करिएगा ताकि आर्क्स जो है जितने पतले रहेंगे उतने ही एग्जैक्ट और प्रिसाइज मेजरमेंट मिलेगा आपको, और एग्जैक्ट मेजरमेंट आप कर पाएंगे फोर्थ साइड का, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कोशिश करूंगा कि बिल्कुल एग्जैक्ट और प्रिसाइज और एग्जैक्टली वही आंसर आए जो आपके बुक में दिया हो, ठीक है। तो चलिए पहले पहले हम ड्रा करेंगे एस आर, ठीक है। कोई भी एक साइड ड्रा कर सकते हैं तीनों में से, तो हम एस आर को ड्रा कर लेते हैं पहले, क्योंकि ये बीच वाली साइड को ड्रा करना बहुत आसान रहता है और उसी से हमें जो है अच्छे से मिल जा, मिल जाता है हर चीज़। तो पहले हम एस आर ड्रा करेंगे, मतलब आर एस ड्रा करेंगे, और ये 5 सेंटीमीटर का है तो आप जानते हैं बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर 5 सेंटीमीटर का यहाँ से ले सकते हैं, स्केल के हेल्प से आप आसानी से ड्रा कर लिए। ओके, 5 सेंटीमीटर का आर एस, तो ये हो गया आर और ये हो गया एस, और इसका जो लेंथ है वो है आपका 5 सेंटीमीटर एग्जैक्ट। ओके, अब जो है देखिए आपको क्यू तक जाना है, क्यू तक जाने के लिए आर से क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आर से आपको आर खींचना पड़ेगा ऐसे क्यू पर, और उसका जो रेडियस होना चाहिए वो 7.5 सेंटीमीटर का होना चाहिए। यहाँ पे आर खींचेंगे तो ये क्यू पर एक आर्क मिलेगा, और एस से जो है 10 सेंटीमीटर का जब रेडियस लेंगे तो यहाँ पर भी आर्क खींच सकते हैं, तो आपको ये क्यू पॉइंट मिल जाएगा, राइट। तो हम आर से 7.5 सेंटीमीटर का रेडियस लेंगे, तो आप जो है यहाँ पर जो है 7.5 सेंटीमीटर आप यहाँ पे ले लीजिएगा, जो कि बहुत लंबा है एक्चुअली, सेवन पॉइंट, 7.5, ठीक है, 7.5 जो कि बहुत लंबा जाएगा, मेरे ख्याल से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है मेरा। ओके ठीक है, बन जाएगा, डेफिनेटली बन जाएगा। तो देखिए ध्यान से, अ, कितना है, 7.5, थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा बड़ा है, इतना नहीं देना चाहिए खैर, लेकिन ये दिया हुआ है तो हम लोग क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो 7 पॉइंट थोड़ा सा ठीक है, तो हम जो है 7.5 यहाँ पर ले चुके हैं। अब जो है 7.5 लेकर के आप यहाँ से एक आर्क ड्रा कर लेंगे। तो हम जो है ऐसे ड्रा कर लेते हैं, पतला सा, जितना ही पतला रहेगा आपका ये पिन, मतलब पेंसिल का नोक जो है जितना ही पतला रहेगा उतना ही अच्छा से बनेगा। और ये हमने एक आर्क ड्रा कर लिया। उसके बाद से एस से हम रेडियस लेंगे सेव टेन सेंटीमीटर और एक और आर्क ड्रा करेंगे। तो 10 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के हम ड्रा करते हैं। तो देखिए ध्यान से, हम यहाँ पर 10, थोड़ा सा और कम करना पड़ेगा, तो ये 10 हो गया और ये देखिए 10, राइट। तो ये हो गया, देखिए 10, सॉरी थोड़ा सा देखिए क्या, थोड़ा सा और पीछे कर लेते हैं। तो ओके, अब जो है आपको दिख रहा होगा कि ये 10 है। आप ये 10 एग्जैक्ट लेने के लिए आप इसके नीचे आकर देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, 10 सेंटीमीटर का बिल्कुल ये बन चुका है। तो यहाँ पर रख करके देखिए एस पर, एस को सेंटर मान करके, ठीक है, एस को सेंटर हमने माना है, और उसके बाद जो है यहाँ पर हम एक आर खींच लेंगे, जो कि हमें मिल गया एक पॉइंट, ठीक है। और ये जो पॉइंट मिला है ये प्रिसाइजली लीजिएगा, बिल्कुल वही वाला पॉइंट जहाँ पे इंटरसेक्शन हुआ है, और ये जो पॉइंट है यही आपका क्यू है, राइट। तो ये जो क्यू पॉइंट मिल गया हमें, अब हम आर से इसको ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हमें एक और साइड मिल जाए, ठीक है, आर क्यू या फिर आप बोल सकते हैं क्यू आर। तो यहाँ पर जब आप ज्वाइन करेंगे तो प्रिसाइजली ज्वाइन करना पड़ेगा आपको ताकि बिल्कुल एग्जैक्ट हमारा बने। अब देखिए हमें निकालना है पी, ठीक है, तो 6 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर हमें ड्रा करना है। कहाँ से? एस को सेंटर मान करके 6 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के यहाँ पर आर खींचना पड़ेगा, ठीक है, मतलब ऐसे। और उसके बाद से आर को सेंटर मान करके 6 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के, ये वाला रेडियस लेकर के और यहाँ पे आर खींचना पड़ेगा, तब दोनों आर्क जो इंटरसेक्ट करेंगे जिस पॉइंट पर वही होगा पी, राइट। तो हम पहले जो है एस से जो है 6 सेंटीमीटर का ड्रा कर लेते हैं और दोनों 6 सेंटीमीटर ही हैं तो बहुत आसान है, हम एक ही बार फिक्स कर सकते हैं इसके लेंथ को। तो हम यहाँ पर ओके एग्जैक्ट, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ही मैंने अब ये ले लिया है 6 सेंटीमीटर एग्जैक्ट। थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं, पता नहीं मैंने हाँ सही लिया बिल्कुल। ओके, तो अब जो है यहाँ पर सेंटर मान करके देखिए, एस को सेंटर मान करके आप जो है एक आर खींच लेंगे और उसी तरह से खींचेंगे जो कि लगेगा कि मतलब यहाँ से भी 6 सेंटीमीटर में आ जाए। तो हम थोड़ा सा बड़ा खींच लेते हैं ताकि बिल्कुल डेफिनेटली कट जाए। तो ठीक है, अब जो है यहाँ से आर से भी हम सेंटर मान करके आर को और 6 सेंटीमीटर का रेडियस ही लेना है, तो यहाँ पर आर में रख करके उतना ही बिना चेंज किए, इसका मैंने चेंज नहीं किया क्योंकि 6 सेंटीमीटर रेडियस लेना है। तो अब यहाँ पर देखिए हमारा यहाँ पे कट जा रहा है, तो हमें मिल गया एक पॉइंट। तो जो मिला हमारा प्रिसाइजली जो पॉइंट मिला है वो एग्जैक्टली ये वाला है और यही पॉइंट जो है वो क्या है, पी है। तो हम इसको पी से डिनोट कर लेते हैं और हम पी क्यू ज्वाइन करेंगे। पहले हम इस आर और पी और एस को ज्वाइन कर लेते हैं। तो प्रिसाइजली आप ज्वाइन कर लीजिए इसको। ओके ग्रेट। अब जो है हम पी क्यू को भी ज्वाइन कर लेंगे और इसका लेंथ भी मेजरमेंट करना है लेंथ का, ठीक है। तो हम देख पा रहे हैं बिल्कुल कि ये क्या है, 4.2 आई थिंक, नहीं सॉरी 4.7, एकदम ये 4.7 जैसा लग रहा है एग्जैक्टली अब मेजर कर पा रहे हैं हम। तो इसको हम ज्वाइन कर देंगे और हम देखिए यहाँ पर मेजर कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, आपको स्केल पे दिख रहा है और यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए यहाँ पर 4 से आगे बढ़ रहा है। देखिए 4 आपका कहाँ पर है, 4 आपका यहाँ है, 4 के आगे जो है और यहाँ पर हो गया four five, four point five, ठीक है, 4.5 यहाँ पे आप देख सकते हैं 4.5 and six and seven, four point seven, four point seven इसका लेंथ है, किसका, पी क्यू का। ये मेरे द्वारा पाया गया क्योंकि मैं पेन यूज कर रहा हूँ तो हो सकता है कि थोड़ा सा खैर मिस्टेक नहीं हुआ होगा मेरे ख्याल से। तो पी क्यू का जो मेजरमेंट है, जो हमने मेजर किया है फोर्थ साइड का जो लेंथ है वो एक्चुअली आ गया 4.7, राइट, दिस इज 4.7 सेंटीमीटर। तो अब लास्ट में जो है पूरा वो जो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख करके लास्ट में आपको लिखना पड़ेगा कि measure of P Q is equal to 4.7 centimetre.
ओके, और एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कुछ नहीं बताना चाहता हूँ, सॉरी। तो आपको समझ में आ गया होगा, तो एक लाइक जरूर बनता है, और यदि आपको अच्छा लगा तो दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं ताकि वो लोग भी ये समझें। Thank you so much for watching, bye. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।